क्योंकि वहाँ पे तीन घंटा का टाइम दिए जाएंगे, आप उसमें लिखो या रो या धो जो करो, एग्जाम वहाँ पे किसी को फर्क नहीं पड़ने वाला। अगर आप धीरे धीरे रोएंगे तो कोई सुनने वाला नहीं, अगर आप जोर से रोएंगे तो एग्जाम हॉल में टीचर मैम आपका कान पकड़ के और बाहर कर देंगे, गेट के बाहर भगा देंगे, वहाँ कोई सुनने वाला नहीं है। तो इससे अच्छा है कॉपी खाली नहीं छोड़ना चाहिए। जो छात्र कुछ नहीं पढ़े हैं या जो छात्र पढ़े हैं, आप दोनों के लिए ये वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट है भाई, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जी हाँ, आप दोनों के लिए ये वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। पहले बात करते हैं जो छात्र कुछ नहीं पढ़े हैं अब तक, किसी कारण उनका तैयारी नहीं हो पाए हैं, तो बिना पढ़े हिंदी विषय में पास होने की ट्रिक। जी हाँ, हिंदी विषय आज हम लेके आए हैं, क्योंकि बच्चे ने कहा कि सर हिंदी विषय का भी लाइए। इससे पहले मैंने इंग्लिश में पास होने की ट्रिक, मैथमेटिक्स में कुछ ना आए तो क्या करें, कैसे एग्जाम में पास हुए, फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, लाइक बहुत से सब्जेक्ट में लाए हैं। तो आज हम बताएंगे आपको hindi me pass hone की ट्रिक, हिंदी में कैसे पास करें भाई। तो ये रहा, जो छात्र कुछ नहीं पढ़े हैं उनके लिए हिंदी में पास होने की ट्रिक। यहाँ पे हम ऐसा बता देंगे कि आपका हंड्रेड परसेंट हम गारंटी लेंगे कि आप पास हो जाएंगे, बिकॉज मुझे पता है, मुझे सब कुछ पता है, हम एक्सपीरियंस लेके बैठे हैं, ऐसे नहीं बोल रहा हूँ आपको। अब बात करते हैं जो छात्र पढ़ लिए हैं, हाँ जो छात्र पढ़ लिए हैं लेकिन वो अच्छा नंबर कैसे लाएंगे, तो ऐसे लाएंगे। देखिए ध्यान से समझने की कोशिश कीजिए, जो छात्र पढ़ लिए हैं तो बचे छूटे क्वेश्चन में, हाँ जैसे मान लीजिए आपको हम दिखाऊं, लाइक एक क्वेश्चन पेपर दिखाता हूं तब आपको समझ आएंगे। जैसे देखिए ये क्वेश्चन पेपर है, यहाँ पे बहुत से क्वेश्चन रहते हैं, तो आप कितना भी पढ़ाई कर लेते हैं ना, आप कितना भी पढ़ाई करके गए हैं तो क्वेश्चन पेपर में ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा, आप कितना भी पढ़ाई क्यों ना कर लिए हैं, आप कितना भी पढ़ाई करके एग्जाम हॉल में क्यों ना गए हैं, लेकिन क्वेश्चन पेपर में कोई तो ऐसा क्वेश्चन होते हैं भाई जिसका आंसर आप नहीं जानते हैं। क्लियर, जिसका आंसर आप नहीं जानते हैं और वो क्वेश्चन छूटने को रहते हैं। तो वही हम यहाँ पे लिखे हैं कि बचे छूटे क्वेश्चन में आप ये ट्रिक लगा के सभी क्वेश्चन को पूरा कर सकते हैं और अच्छे नंबर से आप पास हो सकते हैं। आई बात समझ में ना कि क्वेश्चन पेपर में बहुत से क्वेश्चन रहते हैं, मान लीजिए आप बहुत से क्वेश्चन का जवाब उत्तर दे दिए हैं, लेकिन लास्ट लास्ट में क्या होता है, एक दो क्वेश्चन छूटने को रहता है जिसका आंसर हम कुछ भी नहीं जानते हैं, बिल्कुल नहीं जानते हैं। तो आज की ट्रिक लगा के आप सभी क्वेश्चन को कंप्लीट कर सकते हैं, पूरा कर सकते हैं, और जब आप पूरा कर देंगे तो आपको अच्छे नंबर मिलेंगे, अच्छे नंबर से आप पास हो जाएंगे। तो आप दोनों बने रहे वीडियो एंड तक। आज हम आपको सिखा देते हैं कि बिना पढ़े पास कैसे होंगे आप बोर्ड एग्जाम में। तो सबसे पहले मैं आपको क्वेश्चन पेपर दिखाता हूं, प्रश्न पेपर दिखाता हूं, फिर आपको बताऊंगा कि बोर्ड एग्जाम में क्या है कॉपी लिखने का सही तरीका। जी हाँ, कॉपी लिखने का सही तरीका भी इसी वीडियो में बता दूंगा, और ये भी बताऊंगा कि अगर कोई भी प्रश्न का उत्तर ना आए तो क्या करें, कौन सा ट्रिक लगाएं। हाँ, अगर मान लो जिसको कोई कुछ भी नहीं आता, जितने सारे क्वेश्चन का प्रश्न है यहाँ पे, जितने प्रश्न है, अगर आप जितने भी प्रश्न देख रहे हैं, आप देख रहे हैं कितना प्रश्न है, लाइक आप देख रहे हैं यहाँ पे कितना प्रश्न है, देखिए अगर ये प्रश्न का उत्तर आपको नहीं आता है तो कौन सा ट्रिक लगाएंगे इसी वीडियो में बताएंगे, और क्या है बोर्ड एग्जाम में कॉपी लिखने का सही तरीका ये भी बताएंगे। हाँ, तो सब कुछ बताते हैं, पहले आपको क्वेश्चन दिखाता हूँ। देखिए सब्जेक्टिव की बात करेंगे, ऑब्जेक्टिव में अगर आपको कुछ भी नहीं आता तो आपको तुक्का खेलने होंगे। जी हाँ, ऑब्जेक्टिव का कोई भी ट्रिक नहीं है, तुक्का लगाने होंगे ऑब्जेक्टिव के साथ। इसके अलावा कोई भी ट्रिक, कोई भी रास्ता नहीं है ऑब्जेक्टिव का। लेकिन सब्जेक्टिव का बहुत सारा रास्ता है भाई। तो सबसे पहले आपके सामने यहाँ पे इस तरह प्रश्न पेपर आएंगे। आपके एग्जाम में हो सकता है दस नंबर या यहाँ पे दस नंबर का रहे, दस अंक का रहे निबंध। लेकिन बिहार बोर्ड यहाँ ट्वेल्थ की बात करूँ, बिहार बोर्ड ट्वेल्थ की बात करूँ तो यहाँ पे आठ नंबर या क्वेश्चन रहते हैं। अगर आप टेंथ में हैं तो दस नंबर या क्वेश्चन रहेंगे, या फिर यूपी बोर्ड से हैं, लाइक अदर बोर्ड से हैं, तो यहाँ पे दस नंबर का निबंध पूछे जाएंगे बोर्ड एग्जाम में। और इतना आपके सामने यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इस बार कौन कौन सा निबंध आएंगे ये सब बता दिए हैं हम, आपको गेस सजेशन दे दिए हैं, ठीक है। हाँ, तो थोड़ा सा बता दूं, परब वाला एक जितने होते हैं कर लीजिएगा, जैसे होली हुआ, छठ पर्व हुआ, दीपावली हुआ, परब वाला चार पांच को कर लीजिएगा, एगो रहेंगे, सभी में रहते हैं, ठीक है। अच्छा, बात करते हैं अगर यहाँ पे दो अवतरणों का व्याख्या करना है, लेकिन अगर आपको कुछ भी नहीं आता या अगर आपको आता भी है तो बहुत सारे क्वेश्चन का आप जवाब दिए हैं, लेकिन एक दो प्रश्न यहाँ पे छूट रहे हैं, तो वो कैसे करेंगे ट्रिक से बताएंगे। पहले आपको क्वेश्चन दिखा देते हैं, उसके बाद बताएंगे बोर्ड एग्जाम में कॉपी लिखेंगे आप कैसे सही तरीके से, उसके बाद ट्रिक बताएंगे। तो देखिए कुछ इस तरह से यहाँ पे पत्र लिखने होते हैं, तो दो में से एक कर लीजिएगा। पत्र कैसे लिखेंगे ये सब हम स्पेशल बता दिए हैं। इस वीडियो का एंड स्क्रीन में एक प्लेलिस्ट देंगे, उस प्लेलिस्ट में जाके आप देखिएगा हिंदी की कॉपी कैसे लिखें, उसी में आपको बता दिया है, ठीक है। प्रश्न, हाँ, ये सब कैसे लिखते हैं। हालांकि हिंदी वाला यहाँ पे पत्र इजी होता है, आप खुद जानते हैं, ठीक है। अच्छा, ये देखिए, ये सब का अगर आंसर ना आए तो क्या करें, ये सब का उत्तर ना आए बोर्ड एग्जाम में तो कौन सा ट्रिक लगाएं, कैसे पास करें, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट को मैंने भी देखा है किसी कारण उनका तैयारी नहीं हो पाया है, कोई बीमार रहता है स्टूडेंट तो किसी कारण जो है उनका तैयारी नहीं हो पाया, और हुआ भी तो कम हुआ है, हल्का फुल्का हुआ है, तो वो कैसे पास करेंगे, अच्छे नंबर कैसे लाएंगे, सब कुछ बता दूंगा। पहले प्रश्न पेपर तो देख लीजिए, एक बार टाइम निकाल के प्रश्न पेपर देख लीजिए। तो सबसे पहले हम यहीं से शुरू करते हैं कि एक संक्षेपण लिखिए। संक्षेपण वाला प्रश्न सभी के एग्जाम में आते हैं। बता दूं आपको, आपके एग्जाम में कभी कोई पैसेज भी रहते हैं, जैसे आप टेंथ के स्टूडेंट हैं तो हिंदी में आपके वहां पे पैसेज रहते हैं, खोज खोज के लिखने वाला होते हैं, तब तो और अच्छे हैं आपके लिए। लेकिन अगर आप ट्वेल्थ के बिहार बोर्ड के स्टूडेंट हैं तो आप में पैसेज अभी नहीं आते हैं, आप में सिर्फ संक्षेपण आते हैं और यहाँ पे कुछ किताब से सब्जेक्टिव क्वेश्चन रहते हैं, बाकी निबंध पत्र रहते हैं और बाकी पचास को ऑब्जेक्टिव बनाने को रहते हैं, तो वही ऑब्जेक्टिव खींच लेता है। लेकिन जब ऑब्जेक्टिव नहीं पूछ रहा था तो उस समय जो है ना, हाँ, पूछा करता था। तो चलिए बहुत हम बातें कर लिए, पहले संक्षेपण आपको हम सारा फंडा क्लियर करते हैं, कैसे आप बनाएंगे संक्षेपण का, कैसे आप फुल नंबर लेंगे, उसके बाद ट्रिक बताएंगे। हाँ, तो पहले संक्षेपण बताता हूं, उसके बाद बता दूंगा बोर्ड कॉपी आप कैसे लिखेंगे। देखिए इस तरह संक्षेपण का दिया जाता है आंसर। पहले तो कॉपी थोड़ा सा अगर हम दिखाऊं तो इस तरह से लिखेंगे, ब्लैक पेन से यूज करेंगे, ज़्यादा हम नहीं बकबक करेंगे, ठीक है। नहीं तो आप कहेंगे, हाँ अगर आप कहेंगे सर ब्लैक पेन अलाउ नहीं होता है बोर्ड एग्जाम में, तो पिछले वीडियो जाके देख लीजिएगा, ज़्यादा हम जवाब नहीं देंगे, नहीं तो ये वीडियो बहुत बड़ा हो जाएंगे, आप वीडियो छोड़ के भाग जाएंगे, लेकिन हम ऐसा होने नहीं देंगे, आपको वीडियो छोड़ के भागने नहीं देंगे। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखना है, प्रश्न संख्या लिखना है, ब्लैक पेन से छः लिखना है। यहाँ पे प्रश्न संख्या छः है, आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे देख पा रहे हैं। छः का कितने भाई, दो को दिया है, तो दो में से किसी एक एक का जवाब देना है, ये वो हम इसी का दे देते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे फर्स्ट प्रश्न संख्या छः के वन का उत्तर, ब्लैक पेन से अंडरलाइन करना, ज्यादा बातें नहीं करेंगे। अब ये मेन टॉपिक है त्योहार और धर्म। अब ये कहाँ से मिलेगा सर, ये कहाँ से मिलेगा, इसमें एक नंबर मिल जाता है, ये कहाँ से मिलेगा, तो इसको पढ़ेंगे जी, इसको पढ़ हम पढ़े हैं, आप चाहे थोड़ा रोक के पढ़ सकते हैं। देखिए यहाँ पे भारत और त्योहारों का देश है, फिर यहाँ पे ऐसे ऐसे पढ़ेंगे पढ़ेंगे तो यहाँ पे देखिए क्या आ रहा है, देखिए यहाँ पर आया त्योहारों धर्म के संबंधित। तो यहाँ पे देखिए ये क्या है, हिंदू, बौद्ध, जन्म, जैन, सिख, पारसी, ईसाई और इस्लाम, ये सब क्या है, ये सब धर्म है। हाँ कहते हैं ना हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, ये सब क्या है, ये सब धर्म है। और आगे पढ़िए पढ़िए पढ़िए, देखिए लास्ट में क्या आ रहा है, दशहरा, ईद, गुरु पर्व, क्रिसमस, दीपावली, ये सब क्या है, ये सब त्योहार है। तो यहाँ पे चर्चा किसका किया गया है, यहाँ पे धर्म का चर्चा किया गया है और यहाँ पे त्योहार का चर्चा किया गया है। तो वही हमारा मेन टॉपिक होता है, वही मुख्य टॉपिक होता है जिसपे यहाँ पे चर्चा किया गया है। तो यहाँ पे लिखेंगे त्योहार और धर्म, यही पे चर्चा किया गया, यही हमारा शीर्षक हो गया। तो इसको ब्लैक पेन से लिखेंगे। देखिए यहाँ से उठाइए ना, तो आप यहाँ से भी ले सकते हैं, ना तो यहाँ से देखिए उठाइए भारतीय त्योहार, तो यहाँ पे हम लिख देंगे त्योहारों का देश, यानी यहीं से त्योहारों का देश, त्योहारों का देश यहाँ से इसे लिखेंगे आप। अगर आपको कुछ भी समझना है तो आप यहाँ से उठा के पूरे लिख देना, हाँ तब क्या, अच्छा त्योहारों का देश, बस उसके बाद हम यहाँ से लेंगे भारत, यानी भारत का त्योहार के मुख्य रूप से आप देखिए यहाँ पे मुख्य रूप से फसलों, मुख्य रूप से फसलों का त्योहार है, मुख्य रूप से फसलों का त्योहार है। अब यहाँ पे इसका कारण है, अब यहाँ पे संक्षेपण लिख रहे हैं, मतलब कम से कम हमारा शब्द में कम बन जाए, तो इसका कारण है कि जगह पे ये तीन वर्ड हो जाता है, लेकिन यहाँ पे के वर्ड में लिख देंगे क्योंकि। देखिए इसका कारण है या क्योंकि एक के है, इसका कारण है या क्योंकि एक के है, ठीक है। तो इसका कारण है या फिर क्योंकि, अगर आपको ना समझ आए तो इसका कारण है लिख देना है, यही लिख देना है। फिर यही देखिए, फिर यहाँ से भारत का कृषि प्रधान है, फिर सेम टू सेम वही लिखा गया, कृषि प्रधान है, भारत में अनेक धर्म है, कहाँ गया, भारत में कृषि प्रधान है, भारत में अनेक धर्म है। जैसे ये वाला, ये वाला लिख देना है, पूरे अनेक धर्म कौन कौन है, इसलिए धर्म मतलब इसी को उठा के छाप देना है, इसी को उठा के छाप देना है, आपको चार में से चार मिल जाएंगे, और अगर नंबर कटने को भी होगा तो चार में से तीन आराम से आएंगे। अच्छा, जिस चीज को लेके विद्यार्थी को यहाँ पे इंतजार है तो पहले हम वही बता देते हैं, तब जाके आपको बताएंगे कि बोर्ड एग्जाम की कॉपी कैसे लिखें, और आपका हैंडराइटिंग खराब है अगर हिंदी में तो कैसे आप इंप्रूव करेंगे, कैसे आप एग्जाम में अच्छा करेंगे, उसका क्या है इलाज, यहीं पे बता दूंगा। लेकिन पहले बता देता हूं कि अगर कोई प्रश्न का उत्तर ना आए तो क्या करें। हाँ, मान लीजिए हमको कुछ ना आए तो ये वाला ट्रिक लगाएंगे, या फिर हमको बहुत कुछ आता है, हमने बहुत क्वेश्चन का जवाब दे दिया है, लेकिन लास्ट में एक दो क्वेश्चन हमारा छूट रहा है, बच रहा है, तो उनको पूरा कैसे करें, तो ऐसे करना है। सबसे पहले लिखेंगे प्रश्न संख्या पाँच के वन का उत्तर हमने यहाँ पे प्रश्न संख्या पाँच का दे रहे हैं, आप थोड़ा देख सकते हैं, लाइक आप देख सकते हैं यहाँ पे पाँच है, आपको दिखा यहाँ पे पांच है। चलिए पांच का वन का उत्तर देंगे तो इस तरह से लिखेंगे ब्लैक पेन से, और यहाँ पे लिखेंगे। अब इसी को उठा के यहाँ से देखिए कैसे लिखना, लिखने का सही तरीका सीखिए और लिखेंगे संघर्ष समितियों से प्रकाश नारायण की अपेक्षाएं हैं कि। अब इसको पढ़िए, देखिए क्या अपेक्षाएं हैं, मतलब क्या की जगह हम लिख देंगे अपेक्षाएं हैं कि, उसके बाद यहाँ क्या लिखेंगे ये भी बता रहे हैं, और लास्ट में इस तरह से लिख देंगे अतः संघर्ष समितियों से जयप्रकाश नारायण की यही अपेक्षाएं रही हैं। जी हाँ, बना बना के लिखेंगे, समझ में आया ना। क्वेश्चन पढ़िए, संघर्ष समितियों से जयप्रकाश नारायण की क्या अपेक्षाएं हैं, तो यहाँ पे लास्ट में लिख देंगे अतः संघर्ष समितियों से जयप्रकाश नारायण की यही अपेक्षाएं रही हैं। ठीक है, अब यहाँ पे क्या लिखें भाई, यहाँ पे क्या लिखें आप कहेंगे, तो यहाँ पे देखिए जयप्रकाश नारायण जिस चैप्टर से लिए गए हैं, अगर आपका उस चैप्टर से कोई भी क्वेश्चन का उत्तर याद है तो यहाँ पे आप लिख देंगे। हाँ, और अगर आपको जयप्रकाश नारायण से यहाँ पे ऑब्जेक्टिव में जाना है, खोजना है, कोई ऑब्जेक्टिव मिल जाए तो उसको भी बीच बीच में लिख देंगे, या फिर जयप्रकाश नारायण वाले चैप्टर में जाना है, कोई भी आपको अगर प्रश्न अभी अभी याद आ रहा है एग्जाम में, एग्जाम हॉल में, तो यहाँ पे लिख देंगे। अगर कुछ भी याद नहीं आ रहा है तो किसी दूसरे क्वेश्चन का आंसर, I mean Hindi में कोई भी क्वेश्चन आपको याद है तो यहाँ पे बीच में लिख देंगे। एग्जामिनर सिर्फ शुरू वाला पढ़ेगा, बीच में लिख देंगे और इतना लिख देंगे। ठीक है, और एग्जामिनर अगर पकड़ भी लिया तो, तो भी आपको पांच में से तीन या दो नंबर दे देंगे, कोशिश करने के देंगे, क्योंकि एग्जामिनर खुद चाहता है, भाई बार बार बोलता हूं मैं, ये बार बार रिपीट करता हूं कि एग्जामिनर खुद चाहता है बच्चे की कॉपी हमें खाली ना मिले, खाली पे सदा पेज पे हम जीरो नंबर देंगे, लेकिन अगर कुछ ना कुछ लिखा रहेंगे क्वेश्चन से संबंधित, अब शायरी लव स्टोरी ये सब नहीं, क्वेश्चन से संबंधित अगर कुछ ना कुछ लिखा रहेंगे तो हम उसमें कुछ ना कुछ नंबर देंगे। ये होता है नियम एग्जामिनर का, ठीक है, क्योंकि स्टेप मार्किंग होता है, इसीलिए हम पहले कह देते हैं। और क्वेश्चन जब उत्तर हमारा हो जाए तो यहाँ पे दूसरी जब उत्तर देंगे तो यहाँ पे दो तीन स्टेप खाली छोड़ना है, जगह खाली छोड़ना है, ठीक है, तब जाके लिखेंगे आगे प्रश्न संख्या पांच के दो का उत्तर, हमने पांच का वन का दिए, फिर दो का लिखेंगे, टोटल कह रहा है तीन का उत्तर देने, ठीक है। और यही ट्रिक आप बाकी के क्वेश्चन में लगाइएगा। देखिए इसको सीखिए, इसको कैसे किया, देखिए पहले इसको पढ़िए। अगर हमें वाक शक्ति ना होती तो क्या होता, बातचीत शीर्षक निबंध के आधार पर उत्तर लिखें, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे अगर हम में वाक शक्ति ना होती तो। अब यहाँ पे अब इसी से आपको अगर रिलेटेड संबंधित कुछ याद है तो लिख देना, अन्यथा जो भी आपको याद है यहाँ पे लिख देंगे, लेकिन लिखने का तरीका से किया। अब बीच बीच में लिखेंगे वही, अगर हमें वाक शक्ति ना होती तो फिर यहाँ पे कुछ लिख देता, फिर अगर हमें वाक शक्ति ना होते तो फिर यहाँ पे कुछ लिख देता, मतलब रिपीटेड करना है, रिपीटेड करना है। और लास्ट में लिख देना है बातचीत शीर्षक निबंध के आधार पर उत्तर दिया। पता चला ना कि अगर एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन ना आए तो क्या करना है, बैठे नहीं रहना है, क्योंकि वहां पे तीन घंटा का टाइम दिए जाएंगे, आप उसमें लिखो या रो या धो जो करो, एग्जाम वहां पे किसी को फर्क नहीं पड़ने वाला। अगर आप धीरे धीरे रोएंगे तो कोई सुनने वाला नहीं, अगर आप जोर से रोएंगे तो एग्जाम हॉल में टीचर मैम आपका कान पकड़ के और बाहर कर देंगे, गेट के बाहर भगा देंगे, वहां कोई सुनने वाला नहीं है। तो इससे अच्छा है कॉपी खाली नहीं छोड़ना चाहिए, जो आपको आप मतलब आप अपना दिमाग वहां पे चलाना चाहिए, ठीक है। एग्जामिनर को सदा पेज नहीं मिलना चाहिए, सदा पेज पे वो जीरो नंबर देंगे। अगर आप इसी से रिलेटेड कुछ ना कुछ लिख देते हैं तो आपको नंबर मिल जाएंगे। अगर आप ऐसा ट्रिक सभी क्वेश्चन में करते हैं तो आप हंड्रेड परसेंट पास हो जाएंगे, क्योंकि बहुत से बच्चे क्या करते हैं, इमोशनल बातें लिख देते हैं, सर मैं गरीब घर से हूँ, मेरे को पापा नहीं है, दिक्कत होते हैं, पढ़ाई नहीं कर पाए, पैसे नहीं थे, ऐसे वैसे लिख देते हैं। तो ये सबसे एग्जामिनर नंबर नहीं देते हैं। तो इससे अच्छा भाई गुलशन सर से यहाँ पे ट्रिक सीख लीजिए और वायरल क्वेश्चन के लिए आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपके पास नोटिफिकेशन चले जाएंगे एग्जाम के टाइम। हाँ, सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन कर लीजिएगा। देखिए हम ये ट्रिक नहीं बताना चाहते थे, बट हमको बताना हुआ, क्यों? क्योंकि टीचर का फर्ज होता है प्यासे को पानी देना, भूखे को दाना देना, आई मीन खाना देना, डूबते को रस्सी देकर उन्हें बाहर खींचना, और कमजोर से कमजोर विद्यार्थी को भाई, कमजोर से कमजोर विद्यार्थी को फेल होने से बचाना, सुसाइड करने से बचाना, आई मीन एग्जाम में उनका नैया पार लगाना। तो समझ रहे हैं जो कि मैंने किया। तो अब आपको सिखा देते हैं कि बोर्ड एग्जाम की कॉपी कैसे लिखें, क्या है सही तरीका, और तो और ये भी बता देंगे कि आपका हैंड राइटिंग खराब है तो क्या करें। देखिए बोर्ड एग्जाम की अगर हम हिंदी की बात करें तो प्ले लिस्ट पे जाके सीख लीजिएगा कि मैथमेटिक्स की कॉपी कैसे लिखें, इंग्लिश की कॉपी कैसे लिखें, फिजिक्स की, केमिस्ट्री की कॉपी कैसे लिखें, बोर्ड एग्जाम में सब जाके सीख लीजिएगा। यहाँ पे हम हिंदी बता रहे हैं तो हिंदी की बात कर रहे हैं। देखिए हिंदी में कुछ इस तरह से लिखेंगे। कहाँ है शुरुआती भाई, शुरू से आपको हम दिखाता हूँ। देखिए खंड ब है तो खंड ब लिख देंगे ब्लैक पेन से, फिर लिखेंगे प्रश्न संख्या वन के। अब इसमें जो भी आप लिखेंगे प्रश्न संख्या वन के, वन के सात का उत्तर, हमने सात का दिया है, सात का उत्तर, ठीक। फिर ये होने के बाद अब देखिए इसमें ब्लैक पेन का यूज करेंगे, प्रदूषण का समस्या जो हमारा मेन टॉपिक है, जैसे ये वाला है प्रदूषण की समस्या थी, उसको ब्लैक पेन से लिखना है। फिर यहाँ पे इसके लिए स्पेशल एक प्लेलिस्ट में हम वीडियो बना दिए, आप जाके देख लीजिएगा ना। इस तरह से black pen, black pen use करना, मेन टॉपिक मेन पॉइंट को ब्लैक पेन से यूज करना, एग्जामिनर को यहाँ पे केंद्रित करवाना है, फोकस करवाना है कि ठीक है, इसलिए हम ब्लैक पेन का यूज करते हैं। और भी है देखिए इस तरह से लिखा जाता है, इस तरह से लिखा जाता है, आप लाइव देख लीजिए थोड़ा सा। हाँ, आप जाके प्लेलिस्ट में अपना जो है ना सारा डेटा क्लियर कर लेंगे, सब कुछ डाउटे क्लियर कर लेंगे जाके देख के। हम यहाँ पे कितना दिखाएं, वीडियो बड़ा हो गया है। देखिए इस तरह से, इस तरह से देखिए लिखिएगा, इस तरह से लिखिएगा, इस तरह से लिखिएगा, इस तरह से ब्लैक पेन ब्लू पेन का इस्तेमाल देखिए कहाँ कहाँ किया जाता है, इस तरह से, इस तरह से भाई, इस तरह से, इस तरह से, ठीक है। और देखिएगा इस तरह से लिखा जाता है हिंदी का प्रश्न, और भी है, और भी है हमारे पास इस तरह से, ठीक है। तो आप प्लेलिस्ट में जाकर सीख लीजिएगा। अब बात करते हैं हैंडराइटिंग खराब है तो क्या करें भाई, हैंडराइटिंग खराब है तो क्या करें। बहुत से बच्चे का ये सवाल है, सर हैंडराइटिंग खराब है तो क्या करें। तो देखिए मैंने अभी अभी खुद लिखा है, मैंने अभी अभी खुद लिखा है, इसमें देखिए मेरा भी हैंडराइटिंग खराब है, बिल्कुल आपके जैसा है, फिर भी देखने में जहां तक अच्छा लग रहा है। क्यों लग रहा है? क्योंकि हमने क्या किया कि दो वर्डों के बीच, मतलब एक एक वर्ड के बीच एक पेंसिल की दूरी की है। जैसे त्योहारों और के के बीच और देश के बीच एक पेंसिल की खाली है, भारत और मे के बीच एक पेंसिल की दूरी है, खाली है।
में और मुख्य बीच के बीच यहाँ पे खाली है। तो इस तरह से अगर आप फोल फोल लिखेंगे तो अच्छे हैंड राइटिंग एग्जाम में होंगे। और अब विश्वास ना हो तो अभी आप एक बार प्रैक्टिस करके देखिए घर में, आपका हैंड राइटिंग इतने अच्छा होंगे कि आप खुद आश्चर्य होंगे। जी हाँ, मैं खुद आश्चर्य होता हूँ कि यार मेरा हैंड राइटिंग इतने अच्छे हो रहे हैं, अब पता नहीं वीडियो में कैसे आ रहे हैं, लेकिन यहाँ बहुत सुंदर लग रहे हैं देखने में। तो अगर आपको इंग्लिश में कुछ नहीं आता, मैथमेटिक्स में कुछ नहीं आता, फिजिक्स में कुछ नहीं आता, केमिस्ट्री में कुछ नहीं आता, क्या है बोर्ड एग्जाम में कॉपी लिखने का सही तरीका, मैथ का कॉपी कैसे लिखें, फिजिक्स का कॉपी कैसे लिखें, इंग्लिश की कॉपी कैसे लिखें, सब कुछ के लिए यहाँ पे एक प्लेलिस्ट आ रहे हैं। आप इस प्लेलिस्ट में जाके बारी बारी से सब वीडियो देख लीजिए।